अपने इडाने लग जाओं तो सारा डिश्टिक जो है तो अगर हमारे पास जो है पचास स्कूल एक एक बिटा लोगा में पड़ते की तब भी जो है तीसी फोटो आप आप पेस्बूप पेगा ब्लोग करने सामको और जो है तो पूरे एक्टिविटीज को पोस्टर कितने अच्छे बना रहे है तो पूरे जो है पूराख्रन और देश में ही जो है आज जो है एनसस इस्तापना जिवस मनाये जा रहा है और जिसका यही उद्देशय के बच्चे या विद्यार्थी पढ़ाई के साथ समाथ सिवाभी करें यही इसका उद्देशय है और आप देख रहा हूंगे जो एनसस का बैज है एनसस का बैज इसका बहुत बड़ा महत्व है वाई यह उडिशा के कोणान मंदिर के सूर्य सूर्य मंदिर है उसके रथ चक्र से लिया गया और तिन रात में तीन पहर होते हैं और यह एक पहर पहर आठ गंटे का होता है एक पहर कितने गंटे का होता है आठ पहर का होता है तो आठ पहर मतब दिन में जो तीन पहर होते हैं आठ गंटे के हमको 24 गंटे जैसे तिरंगे में आप लोग 24 तीलियां देखते हैं मतब दिन रात हमको 24 गंटे में तत पर रहना चाहिए समास सेवा करन अचाहिए लेकिन नसक धाय में आपको पूर दिखती है नम्ह nig फे व्यम् Are और जो सहरे होता है और आधगनदे जब तीन फेर दिन और रात में तीन फेर रात के आलर्टर रहना जाए है और आठटे इंड़ो के अर्था फिर्षका हैं इसी प्रकार से हमको रहना चाहिए और यह जो निला रंग है भाई यह आपको जो एनसस की बैज में जो यह निला रंग दिखाई दे रहा है यह ब्रह्मान का एक छोटा सा अंस है ब्रह्मान का एक छोटा सा अंस जो है एनसस है यह पुरे ब्रह्मान को दिखाता यूनिवर्स या ब्रमान को दिखाता जो की संसार है और इसके बीच में 8 के लिए 8 पीदी बराबर एक पहर और 3 पहर बराबर 24 गंटे होता है अर्थात हमको परतेक पहर जो है समाज सिवा करने के लिए तैयार रहना चाहिए अर्थात 8 तीया 24 दिन और राप में 3 पहर होते हैं एक पहर 8 ग जिवन और उसका होना चाहिए समाज सिवा की पहर चाहिए परतेक स्वयं सेवी को जीवनत होना चाहिए जाग्रत होना चाहिए और उसको ने उसका फोना चैनल चाहिए उसके नाचाहिए C smart कुछ भी प्रॉब्लम होगी तो फट से अपने आप आप जैसे हमने पुरावाई अभी जो है उधर जो है माई को लेकर कि जाना है अपने आप वोलिंटेर्स का आर्थी होता है स्वयम से भी स्वयम बने ऐसे नहीं कि कहीं पर आप लोग देख रहे हैं कोई भुजूर का आदमी बीमार है वो बिचारा चलनी पा रहा हुए गिर गया प्रेयर में देख होगा आप लोग ने कोई बच्चा गिर जाता तो अगल बगल वाला उसको फट से पकड़ने के लिए स्वयम से भी कहीं पर भी कोई अच्छे कारे हो बुरे कारे हो तो पर्टेश में जो है आपको अलर्ट रहना चाहिए समासिवा करने के लिए और एनेसस का पंजी करन्ड दो वर्ष के लिए होता है दो वर्ष के भीतर आपका प्रफम वर्ष में जो है साधीवसे विस्यास इविल भी इसका बहुत बड़ा योगदान है तो आप लोग देखेंगे 24 सितंबर 1989 को महत्मा गांदी की जन्म स्कतार दिवर 37 विश्व विद्यालियों के 40 अजार स्वयम सेवियों के साथ महत्मा गांदी ने यहाँ नीव रखी थी कि NSS को लागो किया जाए और उनके मरने के बाद 24 सितंबर 1910 को भारत देश के अनेक परकार के सिख्छा आयोग कोठारी आयोग रादा कृष्णन आयोग अनेक परकार के आयोगों ने जो है बाद में यहाँ गोसित किया कि बाई यह नहीं परनतो आप नौट मी बठी यह हम से पहले आप अप नहीं आये बन गया हम से पहले आप पहले तो अब हमसे पहले और इसका सेवा असमाकम धर्मों सेवा ही हमारा धर्म है यहां इसका जो है वो देश्या है और इसका पड़तियाई वचन या NSS का पड़तियाई वचन जो है को आधार मान करके चलते हैं हमेशा सत्य की विजय होती है सेवा असमाकम धर्मों सेवा हमारा धर्म है और इसी प्रकार से आप लोग में विविन प्रकार की जो गतिविदियां होती कहीं पे कोई बिमार हो गया आप लोग रुदर्माना हॉस्पिटल के आसपास है आप लोगों ने वट्सएप ग्रूप में आभी नहीं 18 साल को हो जाएंगी जब पर लिचान एप लिए इसके अंतरगत की हां संपन होती है और सबसे पहला इसका उद्ज्य वही किका होई सबसे पहले सब्सें किस परकार से निखा घाँ तरके बाजार में रेडी नीकल रही तो किस परकार से नुसास को कर कि आपको चलना है जैसे तुम आज़ा वीडियो में जी आज़े हैं व्योटा लगाओ और यूटूब पर देखना कितने अच्छे डंग से उनड़केयां कितना अच्छा घाना गायरी और जी आइसी क्यों जालों कि प्या कहें इतना आच्छा उनकी वीडियो देखने ना पर संगी बात करों जिस दिन वो रन फॉर यो हीटी रन फॉर अजया दिका अमर्टुमावसा में दौर रहे तो उनरी ने तुन्याओं